नमस्कार दोस्तों, आपके अपने चैनल RK News Update पर आपका स्वागत है। दोस्तों बात करेंगे groupdwaitinglist से संबंधित की groupdwaitinglist है जो कब जारी की जाएगी, चाहे वो बात हो नॉर्मल की, एक्स सर्विसमैन की, पीडब्ल्यूडी की या फिर ईएसपी की, इसके बारे में बात करेंगे। काफ़ी कैंडिडेट इसका इंतजार कर रहे हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं दोस्तों ईएसपी के बारे में। मई के जो है एंड में आपकी लिस्ट जो है जारी कर दी जाएगी। पंद्रह दिन बचे हुए हैं, इन पंद्रह दिनों के अंदर जो है पूरी कार्रवाई करने के बाद आपकी लिस्ट जारी कर दी जाएगी। और साथ में आपको पता है सीएम फ्लाइंग की भी जांच चली हुई है और विजिलेंस जांच भी चली हुई है और चार सौ सत्रह सीटें आपकी रहेंगी, ज़्यादा कैंडिडेट नहीं है, टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है, लिस्ट बहुत नीचे आएगी। बात कर लेते हैं कट ऑफ की, तो कट ऑफ पर विश्लेषण चला हुआ है, बहुत जल्द इसके बारे में भी वीडियो डाल दी जाएगी कि कट ऑफ जर्नल की क्या रहेगी, बीसीए, बीसीबी और एससी की क्या रहेगी। उसके बाद बात करें चार सौ सत्रह ही सीटें बची हुई हैं और जो है कुछ दिन पहले ही न्यूज़ थी कि जो टर्मिनेट किए गए हैं उनको भी मौका दिया जाएगा, तो उसमें ज़्यादा ग्रेडेशन नहीं बढ़ेंगे, समस्या लेने की आपको आवश्यकता नहीं है। ये रहेगी ईएसपी के बारे में जानकारी। उसके बाद बात कर लेते हैं नॉर्मल वालों की। काफ़ी समस्या बनी हुई है नॉर्मल वालों को। कुछ कैंडिडेटों को मन में है कि दो सौ बयालीस और दो सौ सड़सठ वाली लिस्ट आएंगी, ऐसी कोई लिस्ट नहीं है मेरे भाइयों। डिमांड जब तक नहीं डलेगी आपकी लिस्ट जारी नहीं होगी और डिमांड डलवाने के लिए कल शाम तक आपके लिए वीडियो बना दी जाएगी। आपको सिर्फ वही कदम उठाना है, ज़्यादा से ज़्यादा लेटर सेंड करने हैं सीएस ऑफिस। दोस्तों आप सीएस ऑफिस नहीं जा सकते, आपके लिए जो है सीएस ऑफिस लेटर भेजने हैं, ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में भेजें। एक अच्छा कदम उठाया जा रहा है आपके लिए, बाकी करना आपको होगा, मैं अकेले करने से कुछ होगा नहीं। सीएस ऑफिस में आपको अपना जो है किस तरह से लेटर भेजना है इसके बारे में कल शाम तक वीडियो डाल दी जाएगी। उसके बाद बात कर लेते हैं एक्स सर्विसमैन की। एक्स सर्विसमैन वालों ने सीएम विंडो लगाई हुई है, कुछ जवाब अभी तक आया नहीं हुआ है। सीएस ऑफिस की तरफ से लिस्ट गई थी एक सौ सतासी की, डिमांड भेजी गई थी, लेकिन HSSC ने लिस्ट लगाई। HSSC भोपाल सिंह खत्री जी का कहना है कि हमने नौ पदों पर जो है लिस्ट लगा दी है, जो हमने सीधी डिपार्टमेंट के अंदर भेज दिया, लेकिन ना कोई ऐसी लिस्ट आई है, ना कोई ऐसा कैंडिडेट सामने आया है कि जिसका सिलेक्शन हुआ हो। उसके बाद बात कर लेते हैं पीडब्ल्यूडी की। तो पीडब्ल्यूडी को आपको पता है चार परसेंट कोटा मिलना था, जो तीन परसेंट मिला हुआ है। एक सौ तिरसठ सीटों का हेरफेर है। इस एक सौ तिरसठ सीटों के लिए जो है पीडब्ल्यूडी कैटेगरी के जो कैंडिडेट हैं, पीडब्ल्यूडी कैटेगरी के जो कैंडिडेट हैं, फिजिकली हैंडीकैप्ड कैंडिडेट हैं, जो दिव्यांग कोटे से जो कैंडिडेट हैं, वो कल को सीएम साहब से मिलने का प्लान बना रहे हैं। देखो वो कहाँ तक सफल होता है। चार परसेंट कोटे की जो फाइल है अभी सीएस में दबी हुई है, किसी भी प्रकार की कोई कार्रवाई नहीं हुई है। तो ये अपडेट रहेंगी। एक बात और बता देता हूँ आपको, चाहे आप नॉर्मल से हों, चाहे आप एक्स सर्विसमैन से हों और चाहे आप पीडब्ल्यूडी से हों, देखो ईएसपी की तो कन्फर्म लिस्ट आनी है ही आनी है।
आपके लिए बता देता हूँ, आपका जो सीईटी एग्ज़ाम है वो होगा अगस्त के अंदर जाके, तो आपके पास ये अपॉर्चुनिटी रहेगी कि जो ये सीटें बची हुई हैं ये सीईटी में ना कैलकुलेट होकर लिस्ट जारी कर दी जाए आपकी। आपके पास अभी भी गोल्डन चांस है अगर आप इस पर एक्शन लेते हैं तो। देखो, जब तक आप कार्रवाई नहीं करोगे, ये आपको बात बता देता हूँ, अगर आपको कोई भी पर्सनली समस्या है, कोई भी आपके गांव की समस्या है या शहर की समस्या है, उस समस्या का निवारण तब तक नहीं होता जब तक आप उस पर कोई एक्शन नहीं लेते या कोई एप्लीकेशन लगा नहीं लगाते। सीधी सी बात सामने आपको ये बात समझा रहा हूँ मैं, अगर आपकी या गांव या शहर की कोई समस्या है, चाहे गांव की बात हो चाहे शहर की बात हो, तो चाहे गांव की बात हो चाहे शहर की बात हो, उस पर अप्लीकेशन जब तक आप एप्लीकेशन नहीं लगाते, जब तक कोई एक्शन नहीं लेते, तब तक उस समस्या का निवारण नहीं होता। तो वही काम है सीएस ऑफिस का भी और HSSC ऑफिस का भी। तब तक आपकी सुनवाई नहीं होगी जब तक कोई एप्लीकेशन या फिर कोई एक्शन नहीं लिया जाएगा लिस्ट के बारे में, तभी जाके सुनवाई की जाती है। तभी जो है C S H S S C action में आता है कि हाँ इस तरह की एप्लीकेशन आई हुई है। एप्लीकेशन सभी एप्लीकेशनों पर गौर किया जाता है, चाहे वो सी एस में आई चाहे HSSC में आई। तो आपको एक्शन लेना ज़रूर पड़ेगा। इसके लिए आपको जो है नॉर्मल वालों के लिए कल वीडियो डाल दी जाएगी, कल शाम तक वीडियो डाल दी जाएगी। बाकी पीडब्ल्यूडी वाले सीएम साहब से मिलने वाले ही हैं और एक्स सर्विस मैन वालों ने जो है सीएम विंडो में शिकायत लगाई हुई, जैसी अपडेट मिलेगा इसकी जानकारी भी आपको दे दी जाएगी। तो इसी के साथ धन्यवाद दोस्तों, जानकारी को शेयर कर लें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि हर अपडेट आपको मिलती रहे। Thank you दोस्तों।